दिल्ली हिंसा में मौत का आंकड़ा बढ़ा, दिल्ली हिंसा में मरने वालों के संक्या 22 तक पहुंच गई हैड कॉंसिबल समेत 22 लोगों की मौत, जीडीपी अस्पताल में किस और एलन जेपी में एक की मौत हुई हिंसा में पुलिस वालों समेत 170 लोग खायल हुए हिंसा घ्रस्त हिलाकों में पुलिस का फ्लैग मार्च जारी है बड़ी खबर इस वक्ती मौत का आंकड़ा लगातार पड़ता हुआ मौत का आंकड़ा बढ़कर धली के हिंसा में 22 हो चुका है जिसमें सबसे ज्यादा मौतों का आंकड़ा जीटीबी अस्पताल से पता चलता है जहां पर 21 लाशे पहुची या फिर वहां पर 21 का आंकड़ा मौत का हो गया एक एलन जेपी अस्पताल में हैड काउंस्टिमल समेद 22 लोगों की कुल मिलाकर दिल्ले हिंसा में मौत हो चुकी है बड़ी कबार इस वक्त की हाला कि आपको बता दे कि आप पोलिस ने और सी आर पी एफ ने यहां पर मूर्चा संभाला है फ्लैग मार्च जारी है सबसे शान्ती की अपील की जा रही है खुद परधान मंतुरी नारेंद्र मोदी ने आज शान्ती की अपील की है लेकिन जो नुकसान होना था पिछले दो से तीन दिन में लगातार उत्तर पूरवी दिल्ली जलती रही